नाश्कार जी, साथियों, जब हम हेल्थ केर की बात करते हैं, तो इसे प्री कोविड एरा और पोस्ट पैंडेमिक एरा इसके विभाजन के साथ देखना चाहिए. कोरोना ने पूरे विश्व को ये दिखाया और सिखाया भी कि जब इतनी बड़ी आपदा होती है, तो सम्रुद्ध देशों की विक्सित व्यवस्ताएं भी द्वस्त हो जाती हैं. दुनिया का ध्यान पहले से कहीं जादा अब हिल्थ केर पर आया है. लेकिन भारत की एप्रोच सिर्फ हिल्थ केर तक ही सिमीत नहीं, बलकि हम एक कदम आगे बढ़कर वेलनेस के लिए काम कर रहे हैं. इसलिए हमने दुनिया के सामने एक विजन रखा है वन अर्थ वन हेल्थ यानि जीव मात्र के लिए चाहे वो इंसान हो, एनिमल्स हो, प्लांट्स हो, तो सब के लिए एक होलिस्टीक हिल्थ केर की बात कही है, कोरोना वैस्ट्विक महामारी ने हमें ये भी सिखाया है कि सप्लाई चेन कितना बड़ा महत्वपुन विशे बन गया है, जब पैंडेमिक पीक पर थी, तो कुछ देशों के लिए दमाएं, टीके, मेडिकल डिवाइसीज, ऐसी जीवन रक्षक चीजे भी दुरभागे से हथियार बन गई थी, बीते वर्षों के बजेट में भारत ने इन सभी विशव पर बहुत ध्यान दिया है, हमें निरंतर कोशिश कर रहे हैं कि भारत की विदेशों पर निर्भरता कम से कम रहे, ऐसे में आप सभी स्टेक्षोल्डर्स की बहुत बड़ी भूमिका है, साथियों, आजादी के बाद अनेक दशकों तक भारत में स्वास्त को लेकर एक इंटिग्रेटेड एप्रोच, एक लॉंग्टम वीजन की कमी रही, हमने हेल्थ केर को सिर्फ हेल्थ मिनिस्ट्री तक ही सिमित नहीं रखा है, बलकि होल अब गवर्मेंट एप्रोच पर बल दिया है, भारत में इलाज को एफोर्डेबल बनाना हमारी सरकार की सर्वोच्च प्रात्विक्ता रही है, आईश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज को ये सुविधा देने के पीशे हमारे मन में यही भाव है, इसके तहट अभी तक देश के करोडों मरीजों के लगभग 80,000 करोड रुपिये जो बिमारी में उपचार के लिए खर्च होने वाले थे, वाले खर्च होने से बचे हैं, अभी साथ मार्च को ही कल देश जन आउसदी दिवस मनाने जा रहा है, आज देश भर में करीब 9,000 जन आउसदी केंद्र हैं, इन केंद्रों पर बाजार से बहुत सस्ती कीमत पर दमाएं उपलब्द हैं, इससे भी गरीब और मिडल क्लास परिवारों को लगभग सिर्फ दवाई खरीद करने में 20,000 करोड रुपिय की बच्चत हुई हैं, यानि सिर्फ दो योजनाव से ही अभी तक भारत के हमारे नागरीकों के एक लाग करोड रुपिय उनकी जीव में बचे हुई हैं, साथियों, गंबीर बिबारियों के लिए देश में अच्छे और आधुनिक हेल्थ इन्फरा का होना उतना ही जरूरी है, सरकार का एक प्रमुक फोकस, इस बात पर भी है कि लोगों को घर के पास ही टेस्टिंग की सुविधा मिले, प्रात्विक उप्चार की बहतर सुविधा हो, इसके लिए देश भर में डेड़ लाख हिल्थ और वेलनेस सेंटर तयार हो रहे हैं, इन सेंटर्स में डायाबिटीज, कैंसर और हार्ट से जुड़ी गंभीर बिमारियों की स्क्रीनिंग की सुविधा है, पी-म आईश्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्रक्टर मीशन के तहट, क्रिटीकल हेल्थ इंफ्रा को छोटे शहरों और कस्वों तक ले जाया जा रहा है, इससे छोटे शहरों में नए अस्पताल तो बन ही रहे हैं, हेल्थ सेक्टर से जुड़ा एक पूरा एको सिस्टिम विक्सित हो रहा है, इसमें भी हेल्थ एंटर्पेर्नर्स के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए, प्रोफेशनल्स के लिए, अनेक नए अउसर बन रहे हैं, साथियों हेल्थ इंफ्रा के साथ सरकार की प्राथ्मिक्ता हुबन रिशोर्स पर भी है, बीतो वर्षों में, दो सो साथ से अधीक नए मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं, इस वज़े से मेडिकल की ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट सिटों के संख्या, दोहजार चौदा के मुकाबले, यहने हम जब सत्ता में आये उसके पहले के मुकाबले में, आज दो गुनी हो चुकी हैं, आप भी जानते हैं, कि सफल डॉक्टर के लिए, सफल टेक्निशन बहुत आवशक है, इसलिए इस वर्ष के बजेट वें, नर्सिंग शेत्र के विस्तार पर बल दिया गया है, मेडिकल कॉलेजों के पास ही, 157 नए नर्सिंग कॉलेज खोलना, मेडिकल हुमेन रिसोर्स के लिए बहुत बड़ा कदब है, यह सिर्फ भारत के लिए ही नहीं, बलकि दुनिया की डिमांड को पूरा करने में भी काम आ सकता है, साथियों, स्वास्त सुविधा को सुलब और सस्ता बनाने में, टेक्नोलोजी की भूमी का लगातार बढ़ रही है, इसलिए हमारा फोकस, हेल्थ सेक्टर में टेक्नोलोजी के, अधिक से अधिक प्रयोग पर भी भी हैं, डिजीटल हेल्थ आईडी के माध्यम से, हम देश वास्यों को, टाइमली हेल्थ केर की सुविधा देना चाहते हैं, इस संजीवनी जैसे टेली कंसल्टेशन के प्रयासों से, गर बैटे ही दस करोड़ लोग डॉक्टरों से, आनलाइन कंसल्टेशन का लाप ले चुके हैं, अब फाइवजी टेक्नोलोजी की वज़ा से, इस सेक्टर में स्टार्ट अप के लिए भी बहुत संभावनाए बन रही हैं, ड्रोन टेक्नोलोजी की वज़ा से, दबाओं की डिलिवरी और स्टेस्टिंग से जुड़े लोजिस्टिक में, एक क्रांती कारी परिवर्तना आते दिख रहा है, यह यूनिवर्शनल हेल्ट केर के हमारे प्रयासों को बल देगा, यह हमारे एंटर्परनर्स के लिए भी बहुत बड़ा आउसर है, हमारे एंटर्परनर्स यह सुनिश्चित करें, कि हमें कोई भी टेक्नोलोजी अब इम्पोर्ट करने से बचना चाहिए, आत्मा निर्भर बनना ही है, हमें इसके लिए जरूरी इंस्टिटूशनल डिफॉंस भी कर रहे हैं, फार्मा और मेडिकल डिवाइस सेक्टर में संभावनाओं को देखते हुए, पिछले कुछ वर्षों में कई नई योजनाएं शुरू की गई हैं, बल्क ड्रग पार्क की बात हो, मेडिकल डिवाइस पार्क की व्यवस्ता विक्सित करने की बात हो, पी एलाइस जैसी योजनाओ पर तीस हजार करोड से जादा का निवेश किया गया है, मेडिकल डिवाइस सेक्टर में पिछले कुछ वर्षों में बारा से चवदा परसंट की रेट से ग्रोध भी हो रही हैं, आने वाले दो-तिन वर्षों में ये मार्केट चार लाग करोड तक कहुँचने वाला है, हमने भविश की मेडिकल टेक्नालोजी, हाई-एंड मेनिफेक्टरिंग और रिसर्च के लिए स्कील मेन पावर पर काम शुरू कर दिया है, आई-ए-टी और दूसरे समस्ताओं में मेडिकल उपकरों की मेनिफेक्टरिंग की ट्रेनिंग के लिए बायो मेडिकल इंजिनेरिंग या उसके जैसे दूसरे कोर्सिल्स भी चलाये जाएंगे, इसमें भी प्राइवेट सेक्टर की अधिक भागिदारी कैसे हो, इंडस्ट्री, अकडेमिया और सरकार इन सब के बीच अधिक से अधिक तान्वेल कैसे हो, और इस पर हमें मिलकर के काम करना है, साथियों, कभी कभी आपदा भी खुद को प्रूव करने का अउसर लेकर आती हैं, एक कोविड काल में फार्मा सेक्टर ने दिखाया है, कुविड काल में भारत की में फार्मा सेक्टर ने जिस प्रकार पूरी दुनिया का विश्वास हासिल किया है वो अभुद्पूर्वा है इससे हमें केपिटिलाइज करना ही होगा हमारी इस प्रतिष्ठा को हमारी सिद्धी को हमारे प्रतिष विश्वास को रती भर्मी आँच नहीं आनी चाहिए उपर से जादा विश्वास बढ़ना चाहिए Centers of Excellencies के माध्यम से फार्मा में रिसर्च और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए नया प्रोग्राम लौंच किया जा रहा है इन प्रयासों से अर्थ विवस्ता को काफी मजबूती मिलेगी साथ ही रोजगार के नए अवसर भी पैदा होंगे आज इस सेक्टर का मार्केट साइज चार लाग करोड का है अगर इस में प्राविट सेक्टर और अकेडेमिय के साथ हम तालमेल बिठा लेते हैं तो यह सेक्टर दस लाग करोड को भी पार कर सकता है मेरा सुजाव है कि फार्मा इंडूस्ट्री इसक्षेत्र में इंपोर्टन प्राविटी इरिया की पहचान कर उसमें निवेश करें रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कई अन्य कदम भी उठाए है सरकार ने ICMR की कई लैप्स को युवाओं और रिसर्च इंडूस्ट्री के लिए खोलने का भी निर्णे ले लिया है हमें देखना होगा कि और कौन से इसी तरह के इंफ्राशक्र है जिसे ओपन किया जा सकता है साथियों प्रिवेंटिव हेल्थ केर को लेकर सरकार के प्रयासों का बहुत प्रभाव हुआ है गंदगी से फैलने वाली बिमारियों से बचाने के लिए स्वच्छ भारत अभ्यान हो दूए से होने वाली बिमारियों से बचाने के लिए उजवला योजना हो प्रदूसित पानी से होने वाली बिमारियों से बचाने के लिए जल जीवन मीशन हो ऐसे अनेक इनिशेटिव इनके बहतर प्रणाम आज़ देश के सामने आ रहे हैं इसी प्रकार कूपोशन, एनीमिया हमारे देश की एक महत्वपुन समस्या भी है इसलिए हमने राष्ट्रिय पोशन मिशन शुरू किया और अब तो खुशी की बात है, मिलेट्स यानि स्री अन्न जो की एक प्रकार से सूपर फूड है नूट्रेशन के लिए, पोशन के लिए महत्वपुन फूड है और जो हमारे देश में बहुत स्वाभावी क्रिते हर घर उसे परिचित है यानि स्री अन्न पर भी बहुत अधिक बल दिया गया है भारत के प्रयासों के कारण ही इस वर्स को सयुक्त राष्ट द्वारा इंटरनेशनल येर ओप मिलेट्स के रूप में मनाया जा रहा है पी एम मात्रुमंदना योजना और मिशन अंद्रधनुस जैसे कायरकमों से हम स्वस्थ मात्रुत्व और स्वस्थ बच्पन सुनिश्चित कर रहे हैं योग हो आयुर्वेद हो फीट इंडिया मूवमेंट हो इन्होंने लोगों को बिमारियों से बचाने में मदद की है भारत के आयुर्वेद से जुड़े प्रोड़क्स की डिमान पूरी दुनिया में बढ़ रही है भारत के प्रयासों से डब्लू एचो का ट्रिडिश्टनल मेडिसिन से जुड़ा ग्लोबल सेंटर भारत में ही बन रहा है इसलिए हेल्थ सेक्टर के स्टेक होल्डर से मेरा एक आग्रह है और खास करके आयुर्वेद के साथियों से आग्रह है एविडेंस बेज रिसर्च को हमें बहुत बढ़ाना होगा सिर्फ परणाम की चर्चा परियाप्त नहीं है प्रमान भी उतने ही आवशक है इसके लिए आविवेद के ख्षेतर में काम करने वाले उद्धिम्यों को रिसर्च से जुड़े साथियों को जोड़ना होगा उनको आगे आने होगा साथियों आधुनिक मेडिकल इंफ्रास्क्टर से लेकर मेडिकल युमेन डिसोर्स तक देश में हो रहे प्रयासों का एक और प्रक्ष है जो नई फैसलिटी देश में तयार कर रहे हैं नई केपसिटी तयार कर रहे हैं उसका अलाब शिर्फ देश स्वाच्यों को स्वास्त वस्विधाव तक सिमित नहीं रहने वाला है अब दुनिया बहुत ही एक दूसरी से जुड़ चुकी है ये भारत को दुनिया का सबसे आकरसक मेडिकल टुरिजम डेस्टिलेशन बनाने के लिए बहुत बड़ा आउसर हमारे सामने है मेडिकल टुरिजम अपने आप में एक बहुत बड़ा सेक्टर भारत में उभर करके आ रहा है ये देश में रोजगार निर्मान का बहुत बड़ा माध्यम बन रहा है साथियों सबका प्रयास से ही हम विक्सिद भारत में एक विक्सिद हेल्थ और वेलनेस इकोसिस्टेम तैयार कर सकते हैं इस वेबिनार में शामिल होने वाले सभी लोगों से मेरा आग्रह है कि वो अपने सुझाव जरूर दें हम बजेट को तैय समय सीमा में निर्धारित लक्ष के लिए निष्टिद रोड में अपके साथ अमल में लाएं सभी स्टेक वोल्डर्स को साथ लेकर के चलें और अगले साल बजेट के पहले हम इन सपनों को धरातर पर उतारें इस बजेट संकल्प को धरातर उतालें इसमें आपके सुझाव चाहिए इसमें आपके बारिक अनुभव का लाप चाहिए बजेविश्वास है कि आप सबका अनुभव आप सबके नीजी विकास के संकल्प देश के विकास के संकल्प के साथ जुड़ करके हम सामुहीक शक्ति से सामुहीक प्रयास से सिद्धी अवश्य प्राप्त करेंगे मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामणा है धन्यवाद